हे दोस्तों, Investing ka commando यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज बात करेंगे जी एंटरटेनमेंट स्टॉक से रिलेटेड। यहाँ पर कमेंट पूछा गया कि सर आपने तो पहले बता दिया था कि अच्छी खासी इंप्रूवमेंट करेगा और कर भी रहा था, बाद में से अभी क्या Exit करना है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है तो उससे रिलेटेड बताना चाहूँगा, खास करके स्टॉक से रिलेटेड। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो अच्छे खासे वो मोमेंटम बना चुका है और अभी स्टेबिलिटी मार्केट में क्या चल रहा है वही देखकर स्टॉक मूवमेंट करेगा। आप यहाँ पर बताना चाहूँगा लगभग हम मार्केट के पोजीशन देखें तो अच्छी खासी आज गिरावट हो चुकी है, आपने देखा भी होगा तो आपको पता चल जाएगा। चलिए स्टॉक से रिलेटेड कुछ बातें जो इंपॉर्टेंट है वो दिखाना चाहूँगा। अभी हर किसी को पता है कि जी एंटरटेनमेंट स्टॉक अच्छा खासा गिरा है और बाद में से इंप्रूवमेंट थोड़ी बहुत कर दिया है। अभी इसके पीछे के रीज़न क्या है और सभी तो बातें देख ही लेते हैं, बट मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा इस कंपनी से रिलेटेड कि मार्केट क्या क्या है और कंपनी में एक्चुअल प्रॉब्लम, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है वही यहाँ पर आपको समझ में आ जाएगी। तो फिर अंडरस्टैंडिंग आप लॉन्ग टर्म के लिए भी और शॉर्ट टर्म के लिए भी क्लियर हो जाएंगे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस कंपनी में नजर आती है वो मैं आपको आगे बताना चाहूँगा। खाली यहाँ पर सुन लीजिए, पहले मार्केट कैप देखिए कितना है इसका। तो मार्केट कैप की बात करें तो पंद्रह हज़ार करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है, उससे भी ज़्यादा नजर आता है। तो अभी वैल्यूएशन के हिसाब से देखें तो वैल्यूएशन भी सस्ता नजर आता है। अभी ये सभी बातें देखने के बाद ऐसा लगता है कंपनी बिल्कुल शानदार है, बट कंपनी में एक सबसे बड़ी बिग न्यूज़ है वो यहाँ पर कंपनी ख़राब कर रही है, वो मैं आपको अब बताना चाहूँगा आगे। तो कर्जे की बात करें, कर्जा भी कुछ उतना ज़्यादा नहीं, मार्केट कैप और कर्जे में बहुत कुछ ज़्यादा डिफरेंट नजर है। यहाँ पर ग्यारह सौ करोड़ का कंपनी पर कर्जा है। और सबसे बढ़िया और सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट देखेंगे तो यहाँ पर आप देख लीजिए तो कैश का जनरेशन, कैश देखिए अच्छी खासी जनरेट कर रही है कंपनी, उसके बारे में भी बेहतरीन सभी बातें नजर आती है। अभी रिटर्न की प्रोफाइल देखिए तो रिटर्न में ही ये सबसे मेन और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए रिटर्न, रिटर्न की प्रोफाइल के हिसाब से देखें तो अभी तक जितना कंपनी ने रिटर्न दिया है वो उतना कुछ बेहतर नहीं दिया था, और अभी जो फिलहाल अभी जो इंप्रूवमेंट दिखा रही है वो बेहतरीन दिख रही है। अभी इसके रिलेटेड बात करें अर्निंग पर शेयर तो ये थोड़ा बहुत यहाँ पर बहुत ही कम ही नज़र आता है। जो रिटर्न ऑन इक्विटी देखिए तो पच्चीस का दिखता है। अब रिटर्न ऑन इक्विटी जो होता है पच्चीस का दिखता है बोलते तो यहाँ पर समझ में आता है कि बेहतरीन परफॉर्म कर सकती है कंपनी। और प्रॉफिट की ग्रोथ देखें तो प्रॉफिट भी चौबीस परसेंट के आसपास नजर आ रहा है इस कंपनी का। अभी सेल्स के बारे में बात करें, कंपनी जो अपने सर्विसेज सेल करती है उसकी भी अच्छी खासी इंप्रूवमेंट बन रही है, क्योंकि अभी घर पर रह के लोग ये जो कंपनी के जो यहाँ पर चैनल्स है ये सर्विसेज प्रोवाइड करती है उसके अच्छे खासे डिमांड्स बढ़ रही है, क्योंकि अभी लोगों के पास टाइम ही टाइम है, तो यहाँ पर इनके भी बिजनेस अच्छे खासे चलते हुए नजर आ रहे हैं। अभी कंपैरिजन करें, इसके जो कंपैरिजन करना चाहेंगे कुछ यहाँ पर जो इसका सेक्टर है उसके साथ, तो देखिए टीवी जो एटीन जो बोर्ड्स थे उसके जैसा टीवी एटीन मीडिया जब नेटवर्क है उससे रिलेटेड भी डेन नेटवर्क है, डिश टीवी है, टीवी टुडेज नेटवर्क है, जो ऐसे सात से आठ नेटवर्क्स वाले जैसे कि चैनल प्रोवाइड करने वाले कुछ स्टॉक है। बट आप देखिए तो मार्केट कैप के हिसाब से देखेंगे तो I think so मैं बताना चाहूँगा जी एंटरटेनमेंट ही यहाँ पर सेकंड नंबर पे आता है, जैसे कि सन टीवी नेटवर्क से नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको जी एंटरटेनमेंट एंटरप्राइजेस लिमिटेड यही स्टॉक दिख जाएगा। अभी इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात जो है वो है, देखिए आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि जो होल्डिंग है, होल्डिंग का ही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, वो मैं आपको दिखाई देता हूँ खास कर कर।
अभी इस ट्रेंड के बारे में बात करेंगे। पहले आप इस कंपनी में देखिए, मैं आपको कोई नहीं जी एंटरटेनमेंट जो कंपनी उसके रिलेटेड बात बता रहा हूँ। यहाँ पर देखिए the company has show good profit growth बता रही है यहाँ पर तीन साल से। Company has show good revenue growth, revenue growth की भी अब अच्छी खासी यहाँ पर कंपनी ग्रोथ दिखा रही है। अब कंपनी के बारे में देखें तो company has been maintain healthy return on equity भी मेंटेन करी, मैंने उसके रिलेटेड भी बात कर दी थी। अभी और आ जाते कुछ नेक्स्ट बात देखिए कंपनी से रिलेटेड, company has healthy liquidity. अब लिक्विडिटी जो होती है कैश की पोजीशन बात करें तो कंपनी कैश में भी अच्छी खासी लिक्विडिटी दिखा रही है। अभी सबसे यहाँ पर देखिए लिमिटेशन क्या है इसमें, तो देखिए एक बात आती है नजर आती है हमें भी कि देखिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि प्रमोटर ने जो कर्जा रख, जैसे कि हम बोलते हैं गिरवी रख कर जो स्टॉक गिरवी रखे वाले नजर आते हैं उसकी क्वांटिटी भर भर कर मार्केट में बढ़ते हुए नजर आ रही है। अभी उसके ऊपर मैं आपको कुछ बातें दिखाना चाहूँगा। यहाँ पर हम डायरेक्टली देखना चाहेंगे तो मनी कंट्रोल की वेबसाइट पर आपको दिख भी जाएगा सभी बातें। कंपनी के जो छोटे से छोटे चेंजेस शेयर होल्डिंग पैटर्न में हो या कोई भी चीज़ में, तो यहाँ पर मनी कंट्रोल वेबसाइट पर आपको मिल जाएंगे। अभी देख लेते हैं शेयर होल्डिंग पैटर्न में क्या चेंजेस हो गए एक्चुअली और उसका इम्पैक्ट क्या हो रहा है इस स्टॉक पर। देखिए आपको पता चल जाए कि लगभग हम बात करें पिछले कुछ ईयर से, यहाँ पर आप देखिए 2019, यहाँ पर देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा पहले कितने थे स्टॉक, लगभग बाईस परसेंट के होल्डर के पास थे। अभी सबको विश्वास क्या होता है, जो यहाँ पर जो हम बोलेंगे तो कंपनी चलाने वाले पर्सन के हाथ में कंपनी का कंट्रोल हो, जैसे कि कंपनी के जो पूरी तरीके से होल्डिंग कंपनी के यहाँ पर ओनर के पास हो तो कंपनी बहुत ही बेहतरीन चलती है। बट यहाँ पर अदर पर्सन के हाथ में चले गए तो क्या होता है, उनके मर्जी से वो अपना डिसीजन लेंगे और चलाएंगे। तो यहाँ पर जो मेन पर्सन चलाता है कंपनी उसके हाथ में ही ज़्यादा कंट्रोल नहीं नजर आता है। देखिए प्रमोटर के पास खाली चार परसेंट का स्टेक है, कोई ज़्यादा स्टेक नहीं है। और उसमें से भी देखें तो उन्होंने लगभग हम बात करें तो पहले सोलह परसेंट का स्टेक गिरवी रखा था मार्च में और अभी फिलहाल बढ़ाकर बीस परसेंट कर दिया। ऐसी दो ही बातें मुझे नज़र में खटकती है कि यहाँ पर इस कंपनी में ऐसी दिखती है। तो यहाँ पर बात करें देखिए फॉरेन निवेशक उनके पास ज़्यादा स्टेक है और कंट्रोल पूरी तरीके से उनके पास ही इस कंपनी का, नो डाउट आप यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न से अंदाज़ा लगा सकते हैं। और इसकी म्यूचुअल फंड देखिए, म्यूचुअल फंड के पास चार पॉइंट फोर फाइव परसेंट उनके पास परसेंट था, वो कम करके उन्होंने three point seven seven percentage कर दिया है। तो यहाँ पर आप सभी तरीके से समझ सकते हैं कि एक्चुअली जो प्रॉब्लम इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न में है और शेयर होल्डिंग पैटर्न ही ज़्यादातर इम्पैक्ट करता है स्टॉक के प्राइजेस पर और इसके इम्प्रूवमेंट में क्या होता है। यही बात सबको यहाँ पर अच्छी नहीं लगती क्योंकि कंपनी का जो इम्प्रूवमेंट होती है उसके ओनर के हाथ में होनी चाहिए। डिसीजन लेने की पावर और डिसीजन लेकर अप्लाई करने की पावर पूरी तरीके से प्रमोटर के पास ही होनी चाहिए, तो तभी वो अच्छा खासा इंप्रूवमेंट दिखाते हैं स्टॉक। तो अभी और एक कुछ बात बताना चाहूँगा आपको, एक आर्टिकल भी है पढ़ने को मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ पर जाकर पढ़ लेना। ये जो इन्वेस्टर से रिलेटेड कुछ पॉइंट ऑफ व्यू रखा है, देखिए जी एंटरटेनमेंट से रिलेटेड, होल्डिंग से related, majority share holder Zee entertainment के बारे में कुछ यहाँ पर आर्टिकल में कहा है। आर्टिकल पढ़ के देखें तो आप पूरी तरीके से जो मैं बातें समझा रहा हूँ वो डीपली और अंडरस्टैंडिंग पूरी तरीके से हो भी जाएंगे।
तो आ जाते हैं यहाँ पर एनएससी के वेबसाइट पर। यहाँ पर देख लेते हैं एनएससी की वेबसाइट पर क्या कंपनी का परफॉर्मेंस है अभी चौदह अगस्त के बारे में। तो यहाँ पर आप देख लीजिए पूरी तरीके से सेल्स के बारे में अच्छी खासी क्वांटिटी यहाँ पर गिरते हुए नजर आ रही है और इसका सीधा सीधा इंपैक्ट आपको मंडे के दिन भी दिख जाएगा, क्योंकि जो क्वांटिटी जिस तरीके से सेलिंग होती है उसी तरीके से उसका नेक्स्ट जो डे आता है उसके ऊपर इम्पैक्ट होता है। यहाँ पर बात करें तो चौबीस परसेंट के यहाँ पर ट्रांजेक्शन हो चुकी है पूरी तरीके से। और यहाँ पर बात करें पूरे दिन में कितने क्वांटिटी उठाई गई तो यहाँ पर आप देख लीजिए पूरी तरीके से three crore seventy three lakhs quantity यहाँ पर उठाई गई थी और उसमें से होल्डिंग देखिए तो नाइन्टी वन लैक्स यहाँ पर होल्डिंग की गई है। तो इसी से पता चलता है कि जो ट्रांजेक्शन हो रही है वो बेसिकली यहाँ पर इंट्राडे उससे रिलेटेड ज़्यादातर परफॉर्मेंस का चल रहा है। लॉन्ग यहाँ पर जैसे कि हम बोलते हैं लॉन्ग टर्म से रिलेटेड, तो यहाँ पर उतना कुछ परफॉर्मेंस उतना क्लियर नहीं दिख रहा है। और आपको मेजोरिटी जो शेयर होल्डर होते हैं उसके बारे में कुछ चीज़ें दिखाना चाहूँगा, क्या होता है ये बातें आपको अभी भी पता चलनी चाहिए और बाद में भी। तो देख लीजिए पूरी तरीके से कौन ज़्यादातर यहाँ पर पैसा लगा के बैठा है इस कंपनी में, तो प्रमोटर नहीं है तो पब्लिक है, पब्लिक के सबसे ज़्यादा होल्डिंग उस कंपनी में नज़र आती है। तो ये सभी बातें देखकर अंडरस्टैंडिंग हो सकती है आप किस तरह का परफॉर्म रहेगा। और आगे बात कर लेते हैं शेयर के प्राइस के बारे में, तो अच्छा खासा लगभग यहाँ पर वन हंड्रेड थर्टी सेवन रुपीज़ से अच्छी खासी इंप्रूवमेंट दिखाकर यहाँ पर आप पूरी तरीके से समझ सकते हैं वन हंड्रेड सिक्सटी वन रुपीज़ तक भी पहुँच चुका है। और जिनके पास है उन्होंने यहाँ पर Exit करने की कोशिश करनी चाहिए आई थिंक सो. यहाँ पर मार्केट में अभी स्टेबिलिटी नहीं है और बाद में से गिरावट का दौर चालू होगा तो फिर ये स्टॉक कहीं पर नहीं टिकेगा और अच्छा खासा गिर कर ही रह जाएगा। तो इसलिए कहूँगा आपको जो लगे वो डिसीजन आप लेंगे ही, मेरा पॉइंट ऑफ था वो रख, रख दिया मैंने। Thank you so much.